मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी से हिल गया इनका पूरा परिवार। कौन कौन है सिसोदिया के परिवार में, क्या करती हैं इनकी पत्नी सीमा सिसोदिया? दिल्ली के उपमुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया पर CBI ने गंभीर आरोप लगाते हुए उन्हें गिरफ्तार किया, तो उनकी गिरफ्तारी के विरोध में दिल्ली में Aam Aadmi Party के कार्यकर्ताओं और समर्थकों ने खूब विरोध प्रदर्शन किया। CBI का आरोप है कि मनीष सिसोदिया ने कथित शराब घोटाले में आपराधिक साजिश रचने के साथ साथ उससे जुड़े सबूतों को भी मिटाने की कोशिश की। उनकी गिरफ्तारी के बाद एक ओर जहां इस पर जमकर राजनीति शुरू हो चुकी है, तो वहीं दूसरी ओर उन पर हुई ऐसी कार्रवाई से उनका परिवार सकते में आ गया है। पंजाब के मुख्यमंत्री और आप नेता भगवंत मान ने मनीष सिसोदिया के परिवार से मुलाकात की है, तो वहीं पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने एक बयान जारी कर कहा कि हम आपके परिवार का ख्याल रखेंगे, आप चिंता मत कीजिएगा। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जो CBI की गिरफ्त में हैं, उनके परिवार में उनके बुजुर्ग पिता के अलावा उनकी पत्नी और एक बेटा है। इनके पिता धर्मपाल सिसोदिया एक सेवानिवृत्त शिक्षक हैं जो काफी उम्र दराज हैं। इनका विवाह सीमा सिसोदिया से हुआ था। सीमा सिसोदिया एक वर्किंग वुमेन रही हैं जो एक सॉफ्टवेयर कंपनी में काम कर चुकी हैं। बताया जाता है कि मनीष सिसोदिया के डिप्टी सीएम बनने के बाद उन्होंने अपने ऑफिस वर्क से त्यागपत्र दे दिया था। अब वो घर पर ही रहकर मनीष सिसोदिया की सहायिका के तौर पर उनकी मदद करती हैं। इनके बेटे का नाम है मीर सिसोदिया, जो फिलहाल पढ़ाई कर रहा है। मनीष सिसोदिया का परिवार ज्यादा फेम में नहीं रहता। सिसोदिया खुद भी बेहद सादगी पसंद हैं और कैमरों की चकाचौंध के शौकीन नहीं हैं। मनीष सिसोदिया को लेकर कहा जाता है कि वे बेशक बोलते कम हैं, लेकिन उनका काम खूब बोलता है। दिल्ली में शिक्षा व्यवस्था की गुणवत्ता को सुधारने का श्रेय इन्हीं को दिया जाता है। इन्हें इनके कार्यों के लिए सर्वश्रेष्ठ शिक्षा मंत्री के अवार्ड से भी नवाजा गया है। इतना ही नहीं, सिसोदिया की बनाई डॉक्यूमेंट्री फिल्म को भी अवार्ड मिल चुका है। मनीष सिसोदिया को साल दो हज़ार सोलह में the Indian express ने देश के सौ सबसे ज्यादा प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया था। वैसे एक और जब मनीष सिसोदिया के घर पर छापे पड़ रहे थे, तब दुनिया के दूसरी ओर अमेरिका के प्रसिद्ध अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स में मनीष सिसोदिया की तस्वीर के साथ दिल्ली के एजुकेशन मॉडल की तारीफ करते हुए एक विशेष आर्टिकल प्रकाशित किया गया है। साल उन्नीस सौ तिरानवे में मनीष सिसोदिया ने दिल्ली के भारतीय विद्या भवन से मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा किया था। उसके बाद कुछ समय आकाशवाणी और फिर कुछ साल समाचार चैनल के साथ काम किया। इसके बाद वे I R S अधिकारी रहे अरविंद केजरीवाल के संपर्क में आए तो पत्रकारिता छोड़ सामाजिक कार्यों और एन जी ओ के साथ जुड़ गए। उसके बाद हुआ अन्ना आंदोलन, जहां से सिसोदिया और अरविंद केजरीवाल के जीवन में बड़ा टर्निंग पॉइंट आया और इन्होंने साल दो हज़ार तेरह में सक्रिय राजनीति की ओर कदम बढ़ाते हुए Aam Aadmi Party का गठन किया। हाल फिलहाल वे दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, जो कथित घोटाले में जांच के दायरे में हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।